आप देख रहे हैं bahawalnama HD। Bahawalnama को सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान को दबाएं ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए। शुक्रिया।
ਮੰਗ ਈਦ ਦਾ ਤੋਹਫਾ ਕਿਆ ਭੇਜਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੌਕਾਂ ਨਾਲ ਸਜਾ ਭੇਜਾਂ। ਦੂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹਨ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ ਵਿੱਚ, ਦੱਸ ਦਿਲ ਭੇਜਾਂ ਜਾਂ ਸਾਹ ਭੇਜਾਂ। ਰੋਹੀ ਚੋਲਿਸਤਾਨ, ਮਿੱਠਲ ਥਲ ਦਮਾਨ, ਪਿਆਰੇ ਦੁਲਾਰੇ ਨਿਆਰੇ ਤੇ ਸਾਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे पाकिस्तान, दुलारे पाकिस्तान ते न्यारे पाकिस्तान, मैं हाँ तुहाडा दोस्त ते तुहाडा होस्ट Muhammad Ajmal Malik.
मरहूम Muhammad Ajmal Malik की दूसरी बरसी आज निहायत अकीदत और एहतराम से मनाई जा रही है। आपका शुमार रेडियो पाकिस्तान bahawalpur की मारूफ आवाज़ों में होता था। bahawalpur में रेडियो पाकिस्तान के क़याम के साथ ही आप इससे मुंसलिक हो गए और चार दहाइयों से ज़्यादा अरसा रेडियो पाकिस्तान की प्रोफेशनल ब्रॉडकास्टिंग का हिस्सा रहे और अपने दिलों को छू लेने वाली आवाज़ के बाइस सराइकी खित्ते में सामाईन की खसूसी तवज्जो का मरकज़ रहे। मरहूम Muhammad Ajmal Malik सच्चे आशिक़ नबी थे। इन्होंने बज़्म सनाए खैरुल वरा की बुनियाद रखी और बेशुमार महाफिल और मिलाद का इनकाद किया।
Ajmal Malik साहब हमारे रेडियो पाकिस्तान bahawalpur के बहुत अज़ीज़ और बहुत मकबूल साथी थे और वो 1975 में हमारे साथ रेडियो की तजर्बाती नशरियात में शामिल हो गए थे और 1975 से 2021 तक जब उनका इंतकाल होता है तो वो ये कोई चार दहाइयों से ज़्यादा अरसा हमारे साथ रेडियो पे काम करते रहे और उन्होंने बहुत नाम कमाया, बहुत से अवार्ड्स उन्हें मिले जिनमें PBC excellence award radio Pakistan का जो सरकारी तौर पे अवार्ड मिलता है वो भी उन्होंने हासिल किया और आज वो हम में नहीं हैं, लेकिन उनकी मोहब्बत, उनका खुलूस, उनका मुरव्वत का रवैया, उनकी नरमी और उनका इल्म और हिल्म, दोनों चीज़ें आज भी हमारे लिए एक मिशल राह रखती हैं।
मरहूम Muhammad Ajmal Malik ने बहाली सूबा bahawalpur में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और इस तहरीक के असील रहनुमा भी रहे और तादाम हयात बहाली सूबा bahawalpur का परचम बुलंद रखा।
bahawalpur रियासत जो थी ये खालिस्तान इस्लामी और फ़लाही ममलिकत थी। इसका अपना निज़ाम था, अपना ढांचा था और इसके अपने इदारे थे। यानी आप देखें कि इतना ख्याल रखते थे कि हम लिखते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंग्रेज़ी में, और बाज़ औक़ात उसे शॉर्ट करके MOHD लिख देते हैं। अमीरा bahawalpur ने इतने सेंसिटिव थे कि बाकायदा एक हुक्मनामा जारी किया कि सरकार का नाम पूरा लिखा जाए दफातर में। यहाँ ज़कात का निज़ाम था। यानी आप अंदाज़ा कीजिए उस रियासत की फ़लाह का कि जहाँ जानवरों के लिए इंसदाद बेरहमी जानवरों का एक इदारा था। अगर कोई जानवर को ज़्यादती करता था, तशद्दुद का निशाना बनाता था, तो जानवर का इलाज मुआलजा मुफ्त किया जाता था। उसके मालिक को पकड़कर उसे कहा जाता था कि पहली दफ़ा माफ़ है, आइंदा अगर हुआ तो जुर्माना किया जाएगा।
मरहूम Muhammad Ajmal Malik की फ़नी और दीनी खिदमात हमेशा याद रखी जाएंगी।